अगर आपके पास एक तत्काल का वेटिंग वाला टिकट है या फिर अपनी आप तत्काल के टिकट को बुक कर रहे थे, बुक करते करते वो वेटिंग की कंडीशन में पहुंच गई, तो वैसी कंडीशन में आपको कितना रिफंड वहां पे देखने को मिलेगा, क्या आप अपनी उस तत्काल की वेटिंग वाली टिकट से जर्नी को कर सकते हैं या फिर नहीं, इन सभी क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल में मिल जाएगा। बस दो से तीन मिनट दीजिए, सारा डाउट एकदम क्लियर हो जाएगा। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जर्नी के रूल को लेकर के कि क्या आपका जो तत्काल का waiting ticket है अगर कंफर्म नहीं हो पाता है तो आप उससे यात्रा कर सकते हैं या फिर नहीं। तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा, यहाँ पे इसके दो आंसर आपके सामने हैं, आप यात्रा कर भी सकते हैं और यात्रा नहीं भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि आप कब यात्रा नहीं कर सकते हैं। मान लीजिए कि आपने एक टिकट बुक किया है, वो वेटिंग में रह गया। अगर आपने दो टिकट बुक किया है, दोनों वेटिंग में रुक गया। तीन बुक किया है, तीनों का तीनों वेटिंग में रुक गया, यानी कि आपकी जो टिकट है वो पूरी फुल्ली वेट लिस्टेड है, तो वहां पे आप इससे जर्नी नहीं कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो भैया यहाँ पे आप रेलवे आपके ऊपर पेनल्टी लगा देगा। दूसरा पॉइंट समझिए कि आप कब जर्नी कर सकते हैं। अगर आपकी जो तत्काल की टिकट है वो पार्शियली कंफर्म्ड है, कहने का मतलब आपने लेट सपोज दो टिकट बुक की, एक वेटिंग रह गई, एक कंफर्म हो गई, या फिर आपने तीन बुक किया है, एक कंफर्म हो गई, दो वेटिंग रुक गई, या फिर दो वेटिंग में रुक गई है, दो कंफर्म हो गई है, मतलब कुछ ऐसा सीनेरियो है कि कुछ टिकट वेटिंग है, कुछ टिकट कंफर्म है एक ही पीएनआर पे। जैसे चार बुक किया आपने, दो वेटिंग दो कंफर्म, मतलब कुछ ऐसा सीनेरियो है तो आप अपने उस तत्काल की waiting ticket के साथ जर्नी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं। जो दो लोगों का कंफर्म टिकट है, जैसे चार लोग की टिकट थी, दो की वेटिंग बुक हो गई, दो की कंफर्म हो गई, तो ये लोग जो वेटिंग वाले हैं इन्हीं कंफर्म टिकट वालों की सीट पे ही बैठ के जा सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, ना ही रेलवे उनके ऊपर कोई भी चार्ज या फिर पेनल्टी लगाएगा। तो रिफंड का रूल यहाँ पे ये कहता है कि अगर आपने कोई भी एक स्लीपर की क्लास का तत्काल वाला waiting ticket आपने ले रखा है, अगर आप उसको कैंसिल करते हैं तो वहां पे आपके ऊपर रेलवे सिक्सटी रुपीज पर पैसेंजर के हिसाब से चार्ज लगाएगी और उसके बाद आपका जो भी बचा हुआ पैसा है आपको रिफंड के रूप में दे दिया जाएगा। ऑनलाइन आपने बुक किया होगा तो आपके अकाउंट में पहुंच जाएगा, अगर आपने काउंटर से बुक किया होगा तो आपको काउंटर पे तो हैंड टू हैंड रिसीव हो जाएगा। बात निकल कर के आती है कि अगर आपके पास कोई भी एक एसी की क्लास वाला waiting ticket है, first AC, second AC, third AC, third AC को नामी चेयर कार, मतलब कोई भी एक एसी की क्लास वाला टिकट है, अगर आप उसको कैंसिल करते हैं, एक चीज़ का ध्यान दीजिएगा, स्टेटस वेटिंग में ही होना चाहिए, क्योंकि मैं वेटिंग के ही चार्जेस को बता रहा हूँ। तो अगर आपके पास कोई भी तत्काल का एसी वाला waiting ticket है, अगर आप उसको कैंसिल कराते हैं तो आपके ऊपर रेलवे सिक्सटी रुपीज प्लस जीएसटी पर पैसेंजर के हिसाब से चार्ज लगाएगी और उसके बाद आपका जो भी पैसा आपको रिफंड कर दिया जाएगा। ऑनलाइन होगा तो आपके अकाउंट में जाएगा और वहां पे अगर आपने काउंटर से बुक किया होगा तो आपको हैंड टू हैंड देखने को मिल जाएगा। तो यही था टोटल सिनेरियो आपके तत्काल की waiting ticket को लेकर। वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बाकी आपसे मैं मिलूंगा एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।